कि नोइज केंसलिंग के नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी केकिने और काफ़ इंट्रेस्टिंग वीडियो में और आज की इस वीडियो में हम अन्बॉक्स करने वाले माइक सर प्लस के ब्लुटूथ हेडफोन जिसमें आपको देखने मिलता है एंसी जो है अक्टिव नॉइस कैंसलेशन और यह रहा उसका रीटेल पैकेजिंग गाइस काफ़ी प्रीमियम और काफ़ी बड़िया पैकेजिंग में आपको यह देखने मिलते है प्लस इसमें आपक करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग वीडियो के साथ बड़ियो शुरू करने से पहले आपको इस वीडियो को करना है लाइक क्योंकि वीडियो के एंड में हम करने वाले एक स्पेशल गिवववे तो वीडियो को पूरी तरीके से देखिए तो यहां पर आप देख सकते हैं मैनूल डाउनलोड करना है तो ऑनलाइन यूजर मैनूल डाउनलोड करके काफी अच्छी बात किये हैं क्योंकि यह लोग ग्रीन को सपोर्ट कर रहे हैं तो इसे के साथ नीचे की तरफ यहां पर उन्होंने काफी बड़िया सी ग्रीटिंग नोट प्रोवाइड किये वेलकम पर तीन यूनिट्स आपको देखने मिलते हैं जैसे आपको असेंबल करना है तो आप देख सकते हो काफी प्रीमियम पैकेजिंग में आपको यह देखने मिलता है पीजे की तरफ उन्होंने एक चोटा सा पाउज भी प्रोवाइड किया है और जैसे हम इसे अन्बॉक्स करत आपको देखने मिलते हैं काफी अच्छी और प्रीमियम बिल्ड के साथ आते हैं और काफी इनिशेली हेवी फील होते हैं तो इसे भी फिलाल हम रखते हैं और नीचे की तरफ यहाँ पे उन्होंने टाइप सी केबल और ऑक्स केबल भी प्रोवाइड किया है और उपर के जो बिल्ड कॉलिटी की तो यहाँ पे आपको ABS प्लास्टिक प्लस अलुमिनियम बिल्ड देखने मिलते हैं जो काफी प्रीमियम लुक इसे देती है प्लस यहाँ पे एर पैट्स के अगर मैं बात करू तो लेधर एर पैट्स प्रोवाइड किया है या फिर आप इसे प्रोटीन लाइट इंडिकेटर और एक माइक्रोफोन और दूसरी तरफ यहाँ पे ANC का बटन प्रोवाइड किया है उसी के नीचे की तरफ LED लाइट इंडिकेटर और एक ऑक्स का भी इंपुट प्रोवाइड किया है और प्लस हेडफोन के दोनों भी तरफ आपको feedback mics भी प्रोवाइ प्रोटेक support के साथ जो बेच्ट है Bluetooth version 5.0 पर इनिचेली जो इसकी build quality है वो काफी एची है और यहाँ पर जो drivers प्रोवाइड किया है वो भी काफी एची है तो सबसे पहले यहाँ पर हम करेंगे इसे power on और जैसे आप इसे power on करोगे यहाँ पर LED light indicate करती है और Bluetooth के उपर आपको M6 करके आता है बस आपको उसके उपर click करना है और यह automatically Bluetooth के साथ connect हो जाता है और यहाँ पर हम सुनेंगे इसमें sound quality So जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर हमने outdoor में इसमें कुछ song सुनें indoor conditions में भी हमने song सुनें काफी बढ़िया audio quality के साथ आता है काफी अच्छे इसके bass है काफी अच्छे vocals आपको सुनाई देते है और यहाँ पर हमने इसमें ANC भी turn on किया था और जबी भी आप ANC turn on करते हो especially outdoor conditions में यहाँ पर जो background noise है completely cut हो जाता है उसी के साथ अगर आप indoor में यूज़ कर रहे हो तो भी आपको काफी बढ़िया ANC देखने मिलने वाला है और प्लस इसमें हमने call test भी की और call conversation भी काफी बढ़िया तरीके से हो रहा था तो भाई overall music के लिए भी और call conversation के लिए यह headphones काफी अच्छे है और प्लस अगर आप इन headphones को turn on नहीं कर रहे है मतलब Bluetooth इसका turn on नहीं कर रहे है फिर भी आप इसका ANC turn on करके इसकी ANC active noise cancellation का मज़ा ले सकते हो प्लस इसमें आपको aux cable का भी support देखने मिलता है तो practically power on करने की ज़रूरत नहीं बस aux cable के साथ connect कीजिए आपके phone के साथ या फिर laptop के साथ और वहाँ पे भी आप directly aux cable से भी इसमें गाने सुन सकते हो जी हाँ guys बहुत सारे लोग मुझे पूछेंगी कि इसमें आपको ANC support देखने मिलता है तो इसकी battery life कैसी है इसमें आपको 1050 mAh की massive battery उन्होंने provide किये जहाँ पर अगर मैं music playback time की बात करूँ तो 50 hours का music playback time देखने मिलता है और अगर आप ANC को turn on कर रहे हो तो 25 to 30 hours का playback time यहाँ पर provide किया है और charging की अगर बात करें तो यहाँ पर USB type C port उन्होंने provide किया है जिसमें आपको fast charging capability provide किये तो 10 minute के practical charge पर आपको continuous 6 hours का playback time मिलेगा जो काफी अच्छी बात है मतलब अन्दो को बस 10 minute के लिए charge कीजिए और 6 घंटा music सुनिए और प्लस गैस इसमें आपको over charge protection, temperature protection जैसे कई सारे sensors प्रोवाइड किये है तो यह completely rigid headphone बन जाता है with proper build and proper sound output और प्लस गैस उसी के साथ यहाँ आपे उन्होंने इसका stand भी provide किया है जिसके ओपर कुछ इस तरीके से आप headphone को रख सकते हो और यह stand भी आपको metal और plastic build में देखने मिलता है so बहुत सारे companies stand provide नहीं कर रहे हैं but यह लोग stand provide कर रहे है but guys यह है limited edition packaging में आपको मिलेंगे so जितना जल्दी आप order करोगे आपको possibility है stand मिलने की अगर आप late order कर रहे हो तो शायद limited edition जो stock है वो out of stock हो सकता है यह आपे so guys जल्दी से जल्दी order कीजिए pricing की आप मैंने बात नहीं की है काफी budget price में आपको available मिल जाता है सिफ और सिफ 6499 रुपीज की price में जो practically एक ANC headphone के लिए काफी budget pricing में बोल सकता हो और plus इसके battery life भी काफी अच्छी है and जी हा माइक सार प्लस एक Indian brand है जहां पर आपको एक साल की warranty भी यह लोग provide करते है and जी हा अभी हम लोग आते है उस special giveaway की तरफ तो यहां पर हमारे पास माइक सार प्लस के TWS headphones है जिनका हम करने वाले giveaway और इसके giveaway में इंटर करना काफी जादा simple है इसका एक post होगा Instagram पर आपको उसे like करना है उसके नीचे comment करना है जहां पर आपको Microsoft को tag करना है उन्हें follow भी करना है and guys that's it यही सारी चीजे करने पर आप यहां पर giveaway में enter हो जाओगे and but obvious है tech unboxing का page भी आपको follow करना है नहीं तो अगर आप follow नहीं कर रहें तो giveaway selection होने के बाद भी मैं आपको यह giveaway नहीं दे सकता so guys यही सारी conditions से काफी simple है giveaway में enter करना link में नीचे description में drop कर दूँगा so guys बस यही था आज के unboxing video I hope आपको यह वीडियो पसंदा होगा अगर आपको यह वीडियो पसंदाते तो please इस वीडियो को like कीजिए और ऐसी ही tech related unboxing के लिए please subscribe कीजिए हमारे चैनल को और दोस्तो और एक important बात please मेरे facebook page और instagram page भी like कीजिए तो दोस्तो मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद